हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है सैयद सौबान और आप देख रहे हैं JagranJosh डॉट कॉम। और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि क्या कुछ सवाल बनाए जा सकते हैं आज के Current Affairs से, उसका सही जवाब क्या होगा और उससे रिलेटेड कुछ की फैक्ट्स के बारे में बात करेंगे। साथ ही साथ दोस्तों, इस वीडियो के एंड में आपको एक सवाल देंगे जिसका जवाब आपको हमें कमेंट बॉक्स में लिख कर देना है। तो चलिए शुरू करते हैं पहले सवाल के साथ।
भारतीय एक्सा लाइफ इंश्योरेंस ने निम्न में से किस अभिनेत्री को अपना नया ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त कर लिया है? सही जवाब है विद्या बालन। तो दोस्तों आपको बता दें कि भारतीय एक्सा लाइफ इंश्योरेंस एक कंपनी है, उसने राष्ट्रीय पुरस्कार विजेता अभिनेत्री विद्या बालन को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। वो ब्रांड एम्बेसडर के रूप में Bharti AXA life insurance do the smart thing hashtag do the smart thing champion को बढ़ावा देने में सहायता करेंगी। भारतीय एक्सा लाइफ इंश्योरेंस भारत के अग्रणी बिजनेस ग्रुप भारतीय और वित्तीय सुरक्षा एवं संपत्ति प्रबंधन में दुनिया के अग्रणी संगठनों में से एक एक्सा का एक संयुक्त उद्यम है। अब बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। सवाल ये है कि निम्न में से कौन सा खिलाड़ी पूर्व भारतीय कप्तान कपिल देव को पछाड़कर टेस्ट में विकेट लेने के मामले में दूसरे नंबर पर वो आ गए हैं? तो इसका जो सही जवाब है वो है आर अश्विन। पहले टेस्ट के तीसरे दिन इंडिया और श्रीलंका के मुकाबले में आर अश्विन ने डिकवेला को विकेट लेते ही टेस्ट में अपने 435 विकेट पूरे किए। इसके बाद जो है उन्होंने कपिल देव को पीछे छोड़ दिया है। कपिल देव ने 434 विकेट लिए हैं, वहीं पर अश्विन के 435 विकेट हो गए हैं। आपको बता दें कि अश्विन भारत के दूसरे सफल गेंदबाज बन गए हैं। Leg spinner Anil Kumble test में इस भारत के सफल गेंदबाज हैं, उनका जो है स्थान वो पहला स्थान है और 619 विकेट उनके नाम है। तो आप ये गैप देखिए कितना बड़ा गैप है, एक 435 पे है जो दूसरा नंबर का खिलाड़ी है और 619 रिकॉर्ड तोड़ना यहाँ पर काफ़ी मुश्किल है अनिल कुंबले का, लेकिन ये कीर्तिमान कोई कर सकेगा तो अभी भी आशाएं ज़रूर हैं, अश्विन खेल सकते हैं अभी कुछ साल और, लेकिन बहुत डिफ़िकल्ट नज़र आता है। और आर अश्विन वनडे में भी जो है 150 से अधिक विकेट वो ले चुके हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक इन्फॉर्मेशन।
हमारी वेबसाइट JagranJosh डॉट कॉम पर अगर आप Current Affairs पढ़ना चाहते हैं तो आपको अपने ब्राउजर में टाइप करना है W W W dot Jagran Josh dot com, जिसके बाद आपको हमारी वेबसाइट का होम पेज नजर आएगा। इसके बाद आपको Current Affairs के टैब पर जाना है। जब आप Current Affairs टैब पर क्लिक करेंगे तो आपको कुछ इस तरह से पेज नजर आएगा। अगर आप कैटेगरी वाइज Current Affairs पढ़ना चाहते हैं तो आप अपनी पसंद के हिसाब से कोई भी कैटेगरी चूज कर सकते हैं।
जिसमें latest, national, international, sports, technology और इकोनॉमी जैसी कैटेगरीज मौजूद हैं।
अगला सवाल, किस राज्य सरकार ने प्रीमियर लीग प्राइमरी स्टार्स परियोजना के तहत खेल शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए ब्रिटिश काउंसिल के साथ साझेदारी करी है? सही जवाब है दिल्ली। तो दिल्ली सरकार ने प्रीमियर लीग प्राइमरी स्टार्स परियोजना के तहत खेल शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए ब्रिटिश काउंसिल के साथ साझेदारी की है। ये प्रोजेक्ट एजुकेशनल डेवलपमेंट के फुटबॉल के बेस्ट प्रैक्टिसेस की समझ बढ़ाने के साथ स्कूल के कोचेज़ और टीचर्स को प्रशिक्षित करेगा। इस प्रोजेक्ट का उद्देश्य दिल्ली के युवाओं के लिए वैश्विक अवसर प्रदान करना है या पैदा करना है। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। सवाल है कि फ़िलिस्तीन में हाल ही में भारत के किस राजदूत का निधन हो गया? सही जवाब है मुकुल आर्या। तो आपको बता दें कि फ़िलिस्तीन में भारत के राजदूत मुकुल आर्या का निधन हो गया। साल 2008 बैच के वो भारतीय विदेश सेवा के अधिकारी मुकुल आर्या काबुल और मॉस्को के भारतीय दूतावास में भी सेवाएं दे चुके थे। वे पेरिस में यूनेस्को के लिए भारत के स्थायी प्रतिनिधिमंडल में भी सेवाएं दे चुके थे। उन्होंने नई दिल्ली में विदेश मंत्रालय के मुख्यालय में भी कार्य किया था। उन्होंने दिल्ली यूनिवर्सिटी और जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी से अर्थशास्त्र की पढ़ाई की थी। अगला सवाल, जन औषधि दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? तो जो सही जवाब है वो है 7 मार्च। तो यहाँ पर आपको बता दें कि 7 मार्च को जन औषधि दिवस मनाया जाता है। इस दिवस को मनाने के पीछे का कारण देशवासियों के लिए स्वास्थ्य सेवा को बढ़ावा देना है, साथ ही देश के लोगों को जेनेरिक दवाओं के प्रति जागरूक करना है। इस बार जन औषधि दिवस नई दिल्ली के विज्ञान भवन में आयोजित किया गया है। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। सवाल है कि हाल ही में ऑस्ट्रेलिया के किस दिग्गज स्पिनर का बावन वर्ष की उम्र में निधन हो गया? थोड़ी सा जो है ये सवाल पुराना है, लेकिन आपको एक तरह से रिपीटेशन या फिर रिवाइज करने के लिए काम आएगा। तो सही जवाब है शेन वॉर्न। जिनको नहीं मालूम है आपको बताते हैं कि दुनिया के सर्वकालिक महान गेंदबाजों में शुमार ऑस्ट्रेलिया दिग्गज शेन वॉर्न का निधन हो गया। वे बावन साल के थे। शेन वॉर्न ने 145 टेस्ट मैचेस में सात सौ पच-, सात सौ पाँच विकेट हासिल किए। टेस्ट करियर में उन्होंने सैंतीस बार पारी में पाँच विकेट लिए और मैच में दस बार दस विकेट हासिल किया है उन्होंने। और उन्होंने एक सौ चौरानवे एक दिवसीय मैचेस में दो सौ तिरानवे विकेट हासिल किए थे। अब वो सवाल जिसका जवाब हमने पिछले वीडियो में पूछा था, एक दिन का बीच में गैप ज़रूर हो गया टेक्निकल इश्यूज़ की वजह से। भारत और किस देश के बीच 25 फरवरी 2022 को राजनयिक संबंधों के 75 साल पूरे होने के उपलक्ष्य में एक विशेष लोगो का अनावरण किया गया है? तो सही जवाब जो है वो बेल्जियम है।
तो भारत और बेल्जियम के बीच 25 फरवरी 2022 को राजनयिक संबंधों के 75 साल पूरे होने के उपलक्ष्य में विशेष लोगों का अनावरण किया गया और इस लोगों में एक मोर और जो कि भारत की राष्ट्रीय पक्षी है, बेल्जियम भारत के साथ द्विपक्षीय संबंध स्थापित करने वाले पहले यूरोपीय देशों में से एक था। इस लोगो को भारत में बेल्जियम के राजदूत फ्रैंकोइस इल्हे और संदीप चक्रवर्ती द्वारा जारी किया गया था। अब एक सवाल आपके लिए, इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में हमें लिख के बताना है। जेट एयरवेज के सीईओ निम्न में से कौन बन गए हैं? ऑप्शन हैं राजीव अग्निहोत्री, संजीव कपूर, प्रकाश सचदेवा, मनीष मल्होत्रा। जवाब कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें अपने दोस्तों के साथ भी। और आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। और साथ ही साथ जो महिलाएं, जो लोग हमारे इस वक्त देख रहे हैं, उनको बहुत बहुत शुभकामनाएं। हैप्पी वुमेंस डे साल 2022 में जो है आज के दिन 8 तारीख को हम यह मनाते हैं। आप के जो, जो भी करीब दोस्त हैं या फिर परिवार में जो भी महिलाएं हैं, उनके लिए आप क्या संदेश देना चाहते हैं, तो इस जवाब के साथ उस संदेश को भी हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर भेजिए और यूं ही देखते रहिए JagranJosh डॉट कॉम।